डियर स्टुडेंट आज हम लोग सीखेंगे स्टील लाइफ स्टील लाइफ क्या होता है स्टील लाइफ वह कोई भी नॉन लीविंग अबजेक्ट स्टील लाइफ होता है अर्थाथ still life वह होगा जो अपनी जगा से दूसरी जगा खुद से नहीं जा सकता है और उसमें setting और shadow भी होना चाहिए जब हम still life को setting करते हैं तो बहुत सारी सिर्जों को द्यान में रख करके shedding करते हैं जैसे कोई भी still life आप बना रहे हैं यदि वह object प्लास्टिक का है तो उसके हर एक पार्ट पे आप first tone करेंगे उसके बाद second tone करेंगे उसके बाद third tone करेंगे ऐसे करके आप आगे बढ़ते जाएंगे और उसमें आप dark और light दिखाएंगे दूसरी चीज़ जब कोई भी object आपका mirror का है तो उसमें जहां पर light होगा जहां पर light होगा वहां पर आपको पेपर को बिल्कुल white छोड़ देना है first tone में जहां पर light पड़ेगा वहां पर सबसे ज़्यादा light होगा उसके बाद second tone फर्ड टोन ऐसे करके आपको आगे बढ़ते जाना है किसी बी आपको डार्क लैक दिखाए देता है वह होता है जो किसी भी object पर पड़ता है किसी भी object पे जो भी आपको dark light दिखाई देता है वो हमारा setting होता है और shadow क्या होता है जो किसी भी object का पड़ता है किसी भी object का जो पड़ेगा वो आपका shadow होगा और किसी भी object पे पड़ेगा वो आपका setting हो जाएगा अब यहां पे आपको थोड़ा से दिखाई दे रहा है यहां पे आप देखेंगे यह सारा चीज जो है आपका यह चीज आपका शेडिंग है यह आपका शेडिंग अब देखें यहां से इसका यह चीज पढ़ रहा है आपका शैडू यह सब सारी चीज जो है यह सब सारी यह देखिए हर जगह पर डारिक्ट जहां पर लाइट पढ़ रहा है महां पर पेज को छोड़ दिया गया है अब उसके बाद उसमें शेडिंग कर दिया गया अब दूसरा पेज यह माली जहीं है Haru Chandler आपको जब्रकल दीखना पड़ेगा आप जितना जितर आपको दिखाए देगा से फिद बहुँ दोड़ा सा जिसका रिफलेक्ट पढ़ा तो यहां पर लाइट पढ़ा रहा है इदर भी light है आपका अब इसमें देखिए यहाँ पर डार्क light करके ऐसे करके आपको still life को बना लेना अब यहाँ देखिए यह भी आपका still life है इसमें सारी छीज़ स्टील के कुछ कांच की है तिसुले भी जाहां पर लाइट होता है वहां भी डारेक पेसको हम वाइट छोड़ देते हैं और शBlue कर सकती है तो आपको या फिर किसी भी चीज में आपको प्राबलम होगी तो आप हमको पूछ लेजए trudके बहुता हैं okay thank you